Hello everyone, अज़के इस फीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12 Chemistry का बहुत important topic जो आपके board exam में बार-बार पूछ लिया जाता है, जो है संक्रमड तत्तों, तो संक्रमड तत्तों किसे कहते हैं, इसका परिमासा क्या होता है, इसका example क्या होता है, और संक्रमड तत्तों के good क्या होते हैं, अर्थात अभी लच्छन, यह हम कह सकते हैं, इसकी बिसेस्ताई क्या होती हैं, पूरा हम detail में explain करने वाले हैं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, कि बहुत ही असानी तरीके से आपको समझ में आएगा, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले तुमें यही क जानते हैं, इतनी बात आप समझ गए, संक्रमर्ट तत्व का है, या डी ब्लॉक का तत्व का है, दोनों बात एक ही है, तो सबसे पहले, तो यहाँ पे हमने संक्रमर्ट तत्व लिखा है, तो देखिए, हमने यहाँ लिखा कि आवर्थ सारड़ी में, जो हमारा आवर्थ सार तो कहते हैं अब आप कहेंगे सर आवर्थ सांडी कैसे होता है तो मैं साइड में फोटो भी लगा दूंगा आप देखकर समझ सकते हैं कि यही आवर्थ सांडी आप जहां भी कोचिंग भी करते होंगे तो वहां पर आपको इस तरीक्या का आपको देखें होंगे ठीक है आपक तुरंट में बना दे रहा हूँ इसको ठीक है देखिए यहाँ पे आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा ठीक एक तो तीन चाहर पांचे साथ आठ नो दस ठीक है देखिए यहाँ पे हमने एक फिगर बनाया है मैंने आपको पहले भी बना सकता था बट मैंने सोचा कि आपको देखे कैसे बनता है देखिए हम इतनी बात बेसिक बात जानते हैं आपको दो तीन चार हिसे आपको चार हिसे दिखाई दे रहे हैं एक आपको ये दिखाई दे रहा हो, दो, एक ये आपको दिखाई दे रहा होगा, जिसे हम S कहते हैं, S ब्लॉक कहते हैं, ये दो खंड आपको दिखाई दे रहा है, इसे S ब्लॉक कहते हैं, देखें, इदर आपको साइड में जो दिखाई दे रहा है, इसे हम P ब्लॉक कहते है ठीक है यहां से यहां तक उसके बाद यह यहां से लेकर यहां तक आपको दिखाई दे रहा है इसे हम D ब्लॉक कहते हैं और जो नीचे आपको दो लाइन दिखाई दे रहे हैं इसे हम F ब्लॉक कहते हैं समझें सबसे पहला इसको F S ब्लॉक कहते हैं इसको P ब्लॉक इस वाले क को डी व्लॉक और यह एफ व्लॉक है जो नीचे रहता है दो स्रेंडियों में तो देखिए सबसे पहला तो इस तरीके का एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह ठीक है तेरह 14 इस तरीके से 18 तक द्यानता आप समझेंगे कि एक से लेकर 18 तक के इस तरीके से क्या होते हैं वर्ग होते हैं ठीक है इस तरीके साब को जिससे इस प्रकार होगा तो उसे वर्ग कहेंगे इस प्रकार इसको अगर बांट दिया जाए फिर से द्यान से समझेंगे इस प्रकार यह आवर्थ होता है समझके इस तरीके का अगर लाइन अगर हो तो इसको आव आपको बता रहों ठीक है अदर्वाइस आपको समस्में आ जाएगा भी ठीक है सब कुछ हमने लीखा हुआ है देखे तो हम यहीं आपसे कह रहे हैं कि आवर्द सारणी में अब इस तरीके के क्या कहेंगे वर्ग कहेंगे तो हमने यहीं बताया कि आवर्ग तीन से लेकर बारतक के तत्तों को हम क्या कहते हैं डी ब्लॉक तत्तों कहते हैं यही तो हमने अभी आपको बताया ना कि आवर्ड सांड़ी में वर्ग तीन से बारतक के तत्तों को डी ब्लॉक के तत्तों कहते हैं उसके बाद हमने यहां पर लिखा है इसका मतलब क्यूंकि इसका अंतिमिले ट्रान होता है वो n-1 into d उपकोस में प्रवेस करता है n-1 के मतलब है कि अंतिम कच्छा से जस्ट पीछे वाला पहले वाला कच्छक ठीक है जैसे अगर मैं आपको समझाओं तो ये मालने ते नाभिक है अदाभिक है ये पहला दूसरा, तीसरा, चौथा, पाच्वा इस प्रकार कच्छक है तो इसका यदि हम कहें इस परमाडू का अंतिम कच्छा कौन है ये अला है तो इसको हम n से प्रदर्सित करेंगे अंतिम वाले को n से प्रदर्सित करते हैं अंतिम मालने इससे जस्ट पहले वाला जो कच्छक है इसे हम n-1 से प्रदर्शित करेंगे ठीक है इससे एक और पहले आ जाएगा तो n-2 हम कर देंगे समझ में आ रहा है यह अंतिम है उससे पहले वाला यह कच्छक है उससे पहले n-2 हो जाएगा उससे पहले आएगे तो n-3 होगा तो वही कहा जाएगा कि इसका अंतिमिल्याक्टान n-1 into d उपकोस में प्रवेश करता है मतलब d उपकोस जो d उपकोस है उसके second last केच्छा में प्रवेश करता है तो otherwise यदि आपको समझ में आता है तो ये सही बात है नहीं समझ में आता है ये सब कुछ हमने एक personally बीडियो में बनाया कर आपको बताया है समझना जाते हैं तो आप लिखिएगा electronic गिन्यास निकालना सिखे brother sir इतना लिख के search करेंगे आपको बीडियो मिल जाएगा तो इसका अंतिमिलेक्टान n-1 into d उपकोस में प्रवेश करता है क्योंकि ये s और p मतलब s block और p block के बीच में होते हैं ठीक है क्योंकि ये s तथा p block के बीच में होते हैं मतलब ये s block और p block के बीच में ये तत्तो होते हैं इसलिए इन तत्तो को d block के तत्तो कहते हैं समझ में आ गया आसान बाता में हमने एक एक बात को लिखा हुआ है ऐसे ही आपको board exam में भी लिखना है ये figure बनाने के कोई जरूरत नहीं है ठीक है मैंने आपको बना दिया है ठीक है अब देखिए यहाँ पे पहला हमने तीन चान लिया चौथा हम देखते हैं देखिए यहाँ पे D block में 4 स्रेंडिया होती है मतलब यहाँ पे कहने का मतलब है कि D block में 4 स्रेंडिया होती है 4 स्रेंडियों का मतलब देखिए यह थोड़ा सा मैंने figure गलत बना दिया है ठीक है इसको मैं मिटका दे रहा हूँ ठीक है कि डी ब्लॉक में कितने चार स्रेंडिया होती है अब चार स्रेंडियों का मतलब क्या है कि आवर्थ जो सारेंडी है ना ये आवर्थ सारेंडी तो इसमें 18 वर्ग होते हैं मतलब इस प्रकार का जो होगा वो 18 होगा और इस प्रकार का जो होगा वो 7 होगा कितना होगा 7 होगा तो यहां पर यहीं बताया गया, कि मतलब कुल आवर्टसाड़ी में तो साथ होगा, परंतो जो D block का तत्तो है, यह D block है, इसमें कितने 4 स्रेडिया होती हैं, मतलब D block में 4 स्रेडिया होती हैं, तो देखे, एक यह पहला स्रेडिया होग्या, तो एक इसमें भरे गया, ये दूसरा सरेणी हो गया, ठीक है इसमें भरेंगे और एक तीसरा ये सरेणी हो गया, और ये अन्तिमौला चौथा सरेणी तो इसमें चार स्रेडिया होती है फैला, दूसरा, तीसरा, एक, चौथा समझ रहे ना तो वही कहा गया इस D block में चार स्रेडिया होती है पहले स्रेडि में पहले जो पहला में आपको थर्ड स्रेडि आता है देखे ये है थर्ड स्रेडि इससे उपर ये देख रहे हैं आपको दो आपको स्रेड़ी दिखाई दे रहे हैं ठीक है तो ये D ब्लॉक में नहीं आते हैं तो 3rd स्रेड़ी इसे हम कहेंगे इस वाले को 4th स्रेड़ी इस वाले को 5th स्रेड़ी और इस वाले को 6th स्रेड़ी कहेंगे समझ में आ गया तो दीख से सेकेंड स्रेंडी होगा उसमें एले 37 से लेकर कितना तक यहां पर 37 नहीं सौरी 57 होगा एले 57 से होगा तक होगा उसके बार फिर से cd से लेकर आपका 59 से बारा स्यां 112 तक होगा तो देखेंगे तो प्रसो deg algun हो अग्ल का तो उसमें आप पढ़ेंगे तो यहां त Susie और भी बैतर रहेगा तो सब सी पहले शंक्रमर मर तक तो आता है तो contexts आपको यहां से लेकर यहां तक तक लिखना ही है ठीकए क्योंकि यह जो टॉपिक है ना, यह आपसे तीन नंबर में बोड एक्जाम में पूछे जाते हैं, कभी-कभी 5-5 नंबर में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो अब आते हैं संक्रमर्टत्तो का गुण, अब देखें संक्रमर्टत्तो का अभी लच्छण कहें, या लच्छण कहें, या आच अभी लच्छन लिखिए या इसकी लच्छन का लच्छन बताईए इस प्रकार कुशन पूछा जाता है तो देखिए सबसे पहला हमने यहां पर लिख्या हुआ है इसका सबसे पहला गुण है या लच्छन हम कह सकते हैं कि इसका इलेक्ट्रोनिक बिन्याद N-1 मतलब N-1 इन्टू D और D बलाक में हम इतनी बार जानते हैं कि 4 उपकोस होते हैं S, P, D और F ये 4 उपकोस होते हैं S में अधिक से अधिक 2 इलेक्ट्रान भरे जा सकते हैं P में अधिक से अधिक कितने 6 इलेक्ट्रान भरे जा सकते हैं जो D है उसमें 10 तक और जो F है उसमें 14 तक इलेक् में 14 तो देखिए N-1 into D D में हम जानते हैं कि अधिक से अधिक 10 तक भरे जा सकते हैं तो इसलिए हमने लिखे एक से लेकर 10 तक के इलेक्टान इसमें भरेंगे ठीके तो N-1 into D 1-10 तक उसके बाद N-S हमने लिखा है उससे जस्ट बाद वाला जो कच्छा के N-S, S में हम जानते हैं कि अधिक से अधिक 2 तो वही लिखे हैं एक से 2 तक होंगे तो यह इलेक्ट्रोनिक बिन्यास से इसको आप याद कर लेंगे कि इसका इलेक्ट्रोनिक बिन्यास जो संक्रमर तत्तो का बीच में आपको दिखाई दे रहे हैं, यह सभी तत्तु जो होंगे न, यहाँ पर भी example जेट आपको दिखाई दे रहा होगा, यह सभी बहुत ही कठोर होते हैं, अतिहदी कठोर होते हैं, और वो कम वास्प सील होते हैं, मतलब क्या, कि उसको यदि हम गर्म करेंगे, तो यह तो इसको भी याद रखेंगे तीसरा आता है कि इसका गलनांक वो कोथनांक उच्छ होता है वही बात है कि इसका गलनांक और कोथनांक उच्छ होता है मतलब इसको अगर हम गलाएंगे तो वो जल्दी गलेगा नहीं और उसको वास्प में बदलने को कोशिस करेंगे तो वो भी वास्प में जल्दी क्या होगा परिवर्तित नहीं होगा ठीक है इसका गलनांक वकतनांक उच्छ होता है अगला चौथा इसका गुण है कि इसका जो कड़न एंथेलपी है वो उच्छ होता है ठीक है जो इन्थेल्पी तो कड़न इन्थेल्पी क्या होता है उच्छे होता है ठीक है उसके बाद इसका आइनन उर्जा S वो P बलाक ततो के मद्दे में होता है मतलब जो S बलाक का जो आइनन इन्थेल्पी है उससे अधिक होगा आयनन जो उर्जा है वो S बलाक से अधिक होगा परन्तु P बलाक से कम होगा इसलिए कहा जा रहा है कि S वो P बलाक के बीच में होता है ठीके मतलब ना इससे अधिक तो होगा परन्तु इससे अधिक नहीं होगा इससे कम ही होगा समझ रहना वही कहा गया कि इसका मतलब Sankamr Tattu का आइन नीर जा S.O.P. Black Tattu के मद्धे में होता है मतलब बीच में होता है तो ये हो गया दोस्तो सांकमर Tattu के गुण तो आसा करते हैं कि आपको समस में आ गया होगा कि Sankamr Tattu क्या होता है मैं यही कहुँँगा यदि आपको समस में आया है तो सबसे पहले तो एक प्यारा सा कमेंट आप कर दीजेगा और दूसरी बाइच चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर दीजेगा क्योंकि क्लाश 12 के लिए आपको सीरियस होके यहाँ पर पढ़ाई कराय जा रहा है करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा वहाँ से भी उसकी पढ़ाई कर सकते हैं तो चली दूसर आज के लिए इतना है मिलते एक बहतरीन टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद